नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सीजी व्यापम के समस्त अभ्यर्थियों का मैं महेंद्र देवांगन हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि खाद्य निरीक्षक भर्ती परीक्षा 20 फरवरी 2022 को आयोजित किया जाएगा व्यापम के द्वारा, और उसी के मद्देनज़र रखते हुए हम यह वीडियो सीरीज़ लाए हुए हैं, है ना, जो कि आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें ताकि यह वीडियो काफ़ी लोगों तक पहुंच सके। ओके, तो यहाँ पर जो मुख्य प्रावधान है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। जहाँ पर इम्पोर्टेंट लगेगा कि धारा के बारे में बात किया जाए तो वहाँ पर धारा के बारे में बात जरूर किया जाएगा, अदरवाइज़ फिर वहाँ पर स्किप कर दिया जाएगा, ठीक है। ओके, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग यह वीडियो को अंत तक देखें कि क्या यहाँ पर हमारे लिए पढ़ने के लायक है और क्या नहीं। ओके, तो यहाँ पर अध्याय दो जो कि खाद्य सुरक्षा के प्रावधान पर आधारित है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंतर्गत खाद्य सुरक्षा प्रावधान के अंतर्गत क्या-क्या है। तो अंत्योदय परिवारों, प्राथमिकता वाले परिवारों तथा सामान्य परिवारों द्वारा रियायती मूल्यों पर खाद्य सामग्री प्राप्त करने का अधिकार, ठीक है, खाद्य सुरक्षा के प्रावधान के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पर लिखा गया है कि इस धारा के अधीन पात्रताएं लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत आएंगी, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देखिए नेक्स्ट, गर्भवती महिलाओं तथा शिशुवती माताओं के लिए पोषाहार सहायता, ठीक है। अब यहाँ पर इसके अंतर्गत देखिए कि क्या गर्भवती महिलाएं और शिशुवती माता के लिए क्या-क्या यहाँ पर प्रावधान है, तो ध्यान दीजिएगा। गर्भावस्था के दौरान और बच्चे के जन्म के पश्चात छह माह तक स्थानीय आंगनबाड़ी के माध्यम से निःशुल्क भोजन की व्यवस्था है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है आपका, इस योजना के अनुसार मातृत्व लाभ ऐसी रीति से तथा ऐसी शर्तों के अधीन रहते हुए दिया जाएगा जैसा कि उस योजना में विहित किया जाए। कहने का मतलब है कि उस योजना के तहत क्या सूखा भोजन दिया जाएगा कि रेडी टू ईट दिया जाएगा, ये जितने भी है जैसा कि नियम के अनुसार किया जाएगा, ये आपका राज्य सरकार के ऊपर निर्भर करता है कि किस प्रकार के नियम बनाते हैं। उसके बाद फिर आगे लिखा है यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, बच्चों के लिए पोषाहार। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, इसके पहले जो पढ़े थे गर्भवती महिलाओं और शिशुवती माताओं के लिए, तो गर्भवती महिलाओं के लिए तो ध्यान दीजिएगा गर्भावस्था के दौरान तथा बच्चे के जन्म लेने के छह माह तक। तो ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उसके बाद बच्चों के लिए पोषाहार सहायता, तो चौदह वर्ष तक की आयु के प्रत्येक बच्चे को उसकी पोषाहार आवश्यकता की पूर्ति हेतु पात्रता होगी, ठीक है। कितने वर्ष तक, ये इंपॉर्टेंट है, तो चौदह वर्ष तक। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि इसके अंतर्गत और क्या-क्या प्रावधान है। छह माह से छह वर्ष तक की आयु के, छह माह से छह वर्ष तक की आयु के बच्चों की दशा में स्थानीय आंगनबाड़ी के माध्यम से निःशुल्क उपयुक्त भोजन, ठीक है, और उसके बाद फिर परंतु यदि छह माह से कम आयु के बच्चों के लिए पूर्णतः स्तनपान को बढ़ावा दिया जाएगा, ठीक है, ओके। आगे हम बढ़ते हैं। छह से चौदह वर्ष तक के आयु के बच्चों की दशा में सरकार सरकार द्वारा सहायता प्राप्त विद्यालयों, स्थानीय निकायों द्वारा चलाए जा रहे विद्यालयों आठवीं कक्षा तक, it is very very important, आठवीं कक्षा तक के पोषाहार मानक की पूर्ति हेतु विद्यालय के अवकाश दिवसों को छोड़कर, अवकाश दिवसों को छोड़कर प्रतिदिन निःशुल्क मध्याह्न भोजन उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। तो छह वर्ष तक के बच्चों को आंगनबाड़ी के माध्यम से, छह माह से छह वर्ष तक के बच्चों को आंगनबाड़ी के माध्यम से, और छह माह से कम है तो उनको क्या किया जाएगा, माता के स्तनपान से उसे भोजन दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पर आगे हम बढ़ते हैं। राज्य सरकार द्वारा जारी मार्गदर्शिका के अनुसार यदि आवश्यक समझा जाए तो शहरी क्षेत्रों में भोजन पकाने के लिए केंद्रीय पाकशाला की सुविधा का उपयोग किया जाएगा, ठीक है, जहां पर पकाया जा सके, किचन के बारे में बात कर रहा है यहाँ पर। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। छात्रावासों तथा आश्रमों में रहने वाले विद्यार्थियों के लिए पोषाहार सहायता, ठीक है, तो यहाँ पर भी पोषाहार की सहायता किया जाएगा। उसके बाद बच्चों में कुपोषण का निवारण एवं प्रबंधन का भी यहाँ पर प्रावधान है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर देखते हैं कि क्या-क्या हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर खाद्य सुरक्षा के प्रावधान अंत्योदय परिवार, प्राथमिकता वाले परिवार तथा सामान्य परिवारों को रियायती मूल्यों पर खाद्य सामग्री उपलब्ध कराना, उसके बाद फिर गर्भवती महिलाओं एवं शिशुवती माताओं के लिए पोषाहार की व्यवस्था करना, बच्चों के लिए पोषाहार की व्यवस्था करना, चाहे वह छः माह से कम हो। तो छः माह से कम हो वालों के लिए क्या होता है कि माता के द्वारा स्तनपान की व्यवस्था कराई जाती है। इन द सेंस माताओं को उच्च प्रकार की पोषण आहार दिया जाता है, ठीक है, ताकि बच्चों को फायदा पहुंचा पहुंचा जा सके। उसके बाद फिर छः माह से अधिक और छः वर्ष तक, तो छः वर्ष तक ये सभी को आंगनबाड़ी के माध्यम से सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाती है और छः वर्ष से चौदह वर्ष तक के बच्चों को, है ना, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विद्यालय या फिर न, जो निकाय है उससे संबंधित विद्यालय वहाँ पर यदि संचालित है तो उस विद्यालय के माध्यम से आठवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को पोषाहार की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। उसके बाद फिर यहाँ पर एक छात्रावास आश्रमों में रहने वाले विद्यार्थियों के लिए पोषाहार की सहायता करना और बच्चों में कुपोषण यदि है तो उसके लिए निवारण और प्रबंधन करना। उसकी, उसी प्रकार हम आगे बढ़ते हैं अध्याय तीन की तरफ, ठीक है। तो ध्यान देंगे विशेष समूहों के लिए पात्रता यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, विशेष समूहों के लिए। तो विशेष समूहों के लिए पात्रताएँ क्या-क्या हैं, तो देखिए किसे विशेष समूह की कहा गया है, तो निराश्रित, समस्त निराश्रित व्यक्ति योजना के अनुसार ऐसी रीति से जैसा कि योजना में विहित किया जाए प्रतिदिन निःशुल्क भोजन हेतु पात्र होंगे, ठीक है। So it is very very important for the exam point of निराश्रित व्यक्ति। उसके बाद फिर यहाँ पर है आपका आवासहीन, तो आप जानते हैं आवासहीन होंगे, तो आवासहीन को क्या यहाँ पर भी प्रतिदिन निःशुल्क भोजन के लिए पात्र होंगे, क्योंकि जैसा कि कल हमने चर्चा किया था कि निराश्रित व्यक्ति क्या होंगे, आवासहीन व्यक्ति क्या होंगे, है ना। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट एक नया टर्म यहाँ पर जुड़ा हुआ है, प्रवासी। तो राज्य सरकार प्रवासियों और उनके परिवारों को जो किसी भी स्थान पर वर्तमान में निवास कर रहे हों, इस अधिनियम के अधीन उन्हें पात्रताओं का दावा करने में समर्थ बनाने के लिए ऐसी योजना के अनुसार ऐसी रीति से जो भी विहित किया जाए प्रयास करेगी, जो भी नियम कायदा कानून लागू किया जाए उसे प्रवासी माना जाएगा। ओके, उसके बाद आगे हम बढ़ते हैं।
यदि राज्य सरकार की राय में आपदा, यदि राज्य सरकार की राय में आपात या आपदा की स्थिति विद्यमान है तो सभी प्रभावित परिवारों को ऐसी योजना के अनुसार, ठीक है, तीन माह की अवधि के लिए प्रतिदिन दो समय का भोजन निःशुल्क उपलब्ध कराई जाएगी। ठीक है, it is very very important for the exam point of view और यह घटना घटित हो चुका है कोविड नाइन्टीन के दौरान। ठीक है, तो आपात अथवा आपदा प्रभावित व्यक्तियों के लिए पोषाहार सहायता कितने महीनों के लिए? तो तीन महीनों के लिए दो समय का भोजन निःशुल्क उपलब्ध कराएगी और प्रतिदिन, ठीक है, कौन उपलब्ध कराएगी? तो राज्य सरकार। Okay, so it is very very important for the exam point of view. उसके बाद फिर आगे हम बढ़ते हैं, भूख की दशा में तत्काल राहत। तो भूख की दशा में तत्काल राहत के लिए क्या मार्गदर्शिका है? तो देखें, राज्य सरकार भूख से पीड़ित, भूख के सदृश दशाओं में रह रहे सभी व्यक्तियों, परिवारों, समूहों, समुदायों यदि कोई भी हो को निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराने के लिए मार्गदर्शिका तैयार करेगी और उसे अधिसूचित करेगी। मतलब यह तत्काल की व्यवस्था होगी। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। राज्य के समस्त स्थानीय निकाय अपने क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आने वाले भौगोलिक क्षेत्र जैसा कि अधिसूचित किया जाए के अंतर्गत भूख से पीड़ित, भूख के सदृश दशाओं में रह रहे ऐसे व्यक्तियों, परिवारों, समूहों, समुदाय, समुदायों यदि कोई हो तो भूख की दशा में राहत प्रदान करने के लिए उत्तरदायी होंगे। ठीक है, यदि हम एक आसान भाषा में बात करें तो भूख की दशा में राहत प्रदान करने का स्थानीय निकायों का उत्तरदायित्व बनता है। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर कौन से परिवार को सहायता उपलब्ध कराई जाएगी, इसके पहचान किए जाने की तारीख से छह माह तक ऐसी योजना के अनुसार जैसा भी विहित किया जाए राज्य सरकार के द्वारा प्रतिदिन दो समय का भोजन निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा। कितने माह तक? छह माह तक। ये कब की दशा में? भूख से तत्काल राहत की दशा में। ठीक है, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये जैसे मान लीजिए अन्य कोई भी राहत हो, है ना, जैसा भी राज्य सरकार उचित समझे वह नियम बना सकती है। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं अध्याय पाँच की तरफ, राज्य सरकार की योजनाएँ। ठीक है, तो राज्य सरकार की योजनाएँ क्या? पात्रताओं की प्राप्ति हेतु योजनाओं का क्रियान्वयन, है ना। तो यहाँ पर पात्र कौन होंगे, अपात्र कौन होंगे, ये सभी की सभी जो ज़िम्मेदारी है वो राज्य सरकार की होगी, ठीक है। So this are all very very important. उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं अध्याय छह की तरफ़, राज्य सरकार का वित्तीय उत्तरदायित्व, ठीक है। ये छोटा सा चीज ध्यान रखेंगे, राज्य सरकार का वित्तीय उत्तरदायित्व इस अधिनियम के तहत, it is important, इस अधिनियम के तहत तत्समय प्रवृत्त किसी अन्य विधि के अंतर्गत पात्र परिवार के रूप में निर्दिष्ट कोई परिवार इस अधिनियम में अथवा निमित्त संसद द्वारा निर्मित किसी अन्य विधि के अंतर्गत यथा विनिर्दिष्ट ऐसे खाद्य पदार्थों की ऐसी मात्रा जो भी अधिक हो के लिए पात्र होंगे, ठीक है। <coughs> सॉरी, तो this are all very very important. बस आप यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे कि राज्य सरकार का वित्तीय उत्तरदायित्व कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जब सरकार के पास फंड होंगे तब वह अधिक से अधिक अच्छे से अच्छे नियम बना सकते हैं, जैसा कि आपने बजट में देखा होगा। ओके, आगे हम बात करते हैं इस अधिनियम के अंतर्गत उस समय परिवार में कौन से कौन पात्र होंगे, कौन अपात्र होंगे, किसे कितना दिया जाए, कितना नहीं दिया जाए, ये सभी के सभी जो दायित्व होते हैं वो राज्य सरकार एक विहित नियम के अधीन करेंगे। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं अध्याय सात, अंत्योदय परिवारों, प्राथमिकता वाले परिवारों तथा विशेष कमजोर सामाजिक समूहों की पहचान। तो ये पहचान करने का भी दायित्व किसको होगी? राज्य सरकार के पास ये इसकी शक्ति होगी। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं जो हमने यहाँ पर डिब्बा बनाए हैं। परिवारों तथा विशेष रूप से कमजोर सामाजिक समूहों की पहचान के संबंध में मार्गदर्शिका जारी करने हेतु राज्य सरकार की शक्ति होती है, ठीक है। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये it is important, यहाँ पर दिया गया है विशेष कमजोर समूह सामाजिक समूहों में निम्नलिखित परिवार विनिर्दिष्ट होंगे। अब देखिए it is important, अब कौन-कौन से सामाजिक समूहों को कमजोर माना गया है उसको देखेंगे। केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर यथा अधिसूचित विशेष कमजोर जनजाति समूह के समस्त परिवार, ठीक है, विशेष कमजोर जनजाति के समस्त परिवार। अब जनजाति समूह यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं, समस्त परिवार जिसके मुखिया विधवा अथवा एकांकी महिला है, मतलब जिन जिनके घर में जो मुखिया है वो महिला है और वह विधवा है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं, समस्त परिवार जिसके मुखिया लाइलाज बीमारी से पीड़ित है, ठीक है, मेरे ख्याल से ये इजीली अंडरस्टूड है, इसको आसानी से समझ सकते हैं। उसके बाद फिर जैसे कि मान लीजिए कोई मुखिया है जिस पर फाइनेंशियली, जो इकोनॉमिकली, जो आर्थिक रूप से जो खर्चे करके जो अपना घर चलाता है, यदि वह निःशक्त व्यक्ति है, ठीक है, उसे कमजोर माना गया है, कमजोर सामाजिक समूह। समस्त परिवार जिसके मुखिया 60 वर्ष या इससे अधिक आयु के हैं, जिनके पास आजीविका के सुनिश्चित साधन या सामाजिक सहायता नहीं है, ऐसे परिवार भी शामिल हैं। समस्त परिवार जिनके मुखिया विमुक्त बंधुआ मजदूर हैं, ठीक है। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, परिवार का कोई अन्य समूह जैसा कि विहित किया जाए, तो यहाँ पर लास्ट में सभी चीज़ को जोड़ दिया गया है, है ना। ओके, सो आगे हम बढ़ते हैं। इस अधिनियम के प्रारंभ होने की तारीख से मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना के अधीन उनकी पात्रता की सीमा तक समस्त परिवार खाद्य सामग्री प्राप्त करने हेतु मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना के अधीन विनिर्दिष्ट मानदंडों के अनुसार पात्र होंगे। कहने का मतलब है कि यहाँ पर जितने भी दिया हुआ है, चाहे वह बंधुआ मजदूर हो, चाहे वह किसी भी प्रकार से सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ हो, भूमिहीन कृषि मजदूरों के समस्त परिवार, सीमांत एवं लघु कृषकों के समस्त परिवार, ठीक है, समस्त परिवार जिसके मुखिया असंगठित श्रमकर सामाजिक सुरक्षा अधिनियम 2008 के अंतर्गत असंगठित श्रमिक रूप से पंजीकृत हों, ठीक है, मतलब श्रमिक पंजीकृत जो भी हैं वे सभी के सभी पात्र होंगे। किसके? मुख्यमंत्री खाद्यान्न योजना के अंतर्गत। ओके, उसके बाद फिर यहाँ पर एक और है समस्त परिवार। यस, एक बार तो पढ़ना ही पड़ेगा आपको। समस्त परिवार जिसके मुखिया भवन या अन्य सन्निर्माण कर्मकार, मतलब क्या है, मिस्त्री आप यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है। So this are all very very important for the exam point of view. उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। समस्त परिवार जिनके मुखिया का कोई अन्य सदस्य आयकर दाता है तो ये शामिल नहीं होंगे। अच्छा, यहाँ पर बोला गया है अपवर्जित परिवार, so it is important to cram it. अपवर्जित परिवार मतलब ये जितने भी योजनाएं हैं उनमें शामिल नहीं होंगे, ठीक है। अपवर्जित मतलब ये शामिल नहीं होंगे। ओके, सो कौन-कौन से शामिल नहीं होंगे? तो जो इनकम टैक्स देता है वो शामिल नहीं होंगे। उसके बाद गैर अनुसूचित क्षेत्रों में चार हेक्टेयर से अधिक सिंचित भूमि या आठ हेक्टेयर से अधिक असिंचित भूमि धारक समस्त ऐसे परिवार, ठीक है। उसके बाद फिर यदि परिवार जो नगरीय क्षेत्रों में ऐसा पक्का मकान धारित करते हैं जो एक हज़ार वर्ग फीट से अधिक क्षेत्रफल का हो, ये सभी के सभी क्राइटेरिया हैं बॉस, इसको याद करना ही पड़ेगा। स्थानीय निकाय के प्रचलित नियमों के अनुसार संपत्ति कर के भुगतान देते हों, वैसे शामिल नहीं होंगे, वो अपवर्जित परिवार के अंतर्गत आएँगे। विहित किए गए मानदंडों के अनुसार अन्य परिवार जिन्हें अपवर्जित किया जा सकेगा। कहने का मतलब है कि सरकार द्वारा यहाँ पर एक ऐसा प्रावधान छोड़ा गया है जिसमें किसी को भी कल के डेट में अपवर्जित परिवार में डाला जा सकता है। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को यह वीडियो काफ़ी पसंद आ रहा होगा, तो प्लीज़ यार लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें, इसकी हमें सख्त से सख्त ज़रूरत है और हम मोटिवेट होकर और भी नए वीडियो बना सकें। सो यहाँ पर आप देख चुके कि अंत्योदय परिवार किसको बोलते हैं, प्राथमिकता परिवार किसको बोलते हैं, अपवर्जित परिवार किसको बोलेंगे, सामान्य परिवार किसको बोलेंगे और कौन से योजना के लाभ उठा सकते हैं और कौन नहीं। ठीक है, अब उसके बाद फिर हम अध्याय आठ में आते हैं, धारा सत्रह के अंतर्गत। इसको मैं छोटा कर देता हूं ताकि आप लोगों को यह समझ में आए। राशन कार्ड जारी करने, it is important, it is important. Ration card जारी करने के प्रयोजन के लिए 18 वर्ष की आयु या उससे अधिक आयु की महिला परिवार की मुखिया होगी। ये है आपका महिला सशक्तिकरण, वुमेन एम्पावरमेंट जिसको हम लोग बोलते हैं। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, जो दिया गया है उसको एक बार रीड कर देते हैं। ये है धारा सत्रह के अंतर्गत आएगा। ठीक है, आप चाहते हैं तो इसको याद कर सकते हैं या फिर छोड़ सकते हैं, नो इशू। प्रत्येक पात्र परिवार में परिवार की सबसे वरिष्ठ महिला जो 18 वर्ष की आयु से कम न हो, राशन कार्ड धारी, राशन कार्ड जारी करने के प्रयोजन के लिए परिवार की मुखिया माना जाएगा। किसी भी समय जहां किसी परिवार में कोई महिला 18 वर्ष या 18 वर्ष से अधिक आयु की महिला न हो, किंतु 18 वर्ष की आयु से कम आयु की कोई महिला सदस्य हो, तो राशन कार्ड जारी करने के प्रयोजन के लिए परिवार का सबसे वरिष्ठ पुरुष सदस्य परिवार का मुखिया होगा। ठीक है, ये बहुत इजीली अंडरस्टूड है कि जहां पर मान लीजिए 18 वर्ष या 18 वर्ष से अधिक आयु के उम्र की कोई महिला नहीं है, या फिर अट्ठारह वर्ष से कम आयु की वहाँ पर महिला है तो वहाँ का जो वरिष्ठतम सदस्य होगा, वरिष्ठतम पुरुष होगा, वह परिवार का मुखिया माना जाएगा। ठीक है, उस राशन कार्ड के लिए। आगे हम बढ़ते हैं अध्याय नौ। ठीक है, अध्याय नौ। तो यहाँ पर दिया गया है अध्याय नौ, स्थानीय निकायों की भूमिका क्या होनी चाहिए। ओके, तो इस अधिनियम के प्रावधानों के क्रियान्वयन हेतु राज्य के सभी स्थानीय निकाय निम्नलिखित कार्यों के लिए उत्तरदायित्व होंगे। तो ठीक है, तो क्या-क्या कार्य के लिए उत्तरदायित्व होंगे, तो ध्यान दीजिएगा। ऐसे पात्र परिवारों की पहचान करना, ठीक है, किसके लिए पात्र परिवार, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के क्रियान्वयन हेतु राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा स्थानीय निकायों को समनुदेशित करेगा, जिनमें क्या-क्या होगा, पात्र परिवारों की पहचान करना होगा, पात्र परिवारों को राशन कार्ड जारी करना होगा, उचित मूल्य की दुकानों की रीति से निगरानी पर्यवेक्षण जैसा विहित किया जाए। उसके बाद फिर मार्गदर्शिका मार्गदर्शिका के अनुसार उचित मूल्यों का सामाजिक अंकेक्षण करना, उचित मूल्य की दुकानों का सामाजिक अंकेक्षण करना। उसके बाद फिर निराश्रितों, आवासहीन व्यक्तियों का ऐसी रीति में चिन्हांकित करना एवं उनको सहायता उपलब्ध कराना जैसा कि नियम द्वारा कहा गया है। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, स्थानीय निकाय ऐसे कर्तव्यों, कार्यों एवं उत्तरदायित्वों के निर्वहन हेतु जवाबदेह होंगे जैसा कि ऐसे योजना के अधीन उनको समनुदेशित किया जा सके, जैसा कि इस नियम के क्रियान्वयन हेतु राज्य सरकार द्वारा जो भी नियम बनाया जाए। उसके बाद फिर हम अध्याय 10, इस अध्याय 10 के बाद हम इसको क्लोज करेंगे और बाकी जो है वो नेक्स्ट वीडियो में लाएँगे। शिकायत निवारण प्रणाली, ठीक है, आंतरिक शिकायत निवारण प्रणाली। अब देखते हैं क्या है, ये अध्याय 10 में है। राज्य सरकार एक आंतरिक शिकायत निवारण प्रणाली स्थापित करेगी जिसमें कॉल सेंटर, हेल्पलाइन, नोडल अधिकारी की पदस्थापना आदि शामिल हो। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2011 के अधीन सेवाओं की अधिसूचना। इस अधिनियम के अंतर्गत पात्र परिवारों और व्यक्तियों को पात्रताएँ उपलब्ध कराने के प्रावधान को छत्तीसगढ़ लोक सेवा गारंटी अधिनियम के अधीन प्रदान की जाने वाली सेवाओं के रूप में अधिसूचित किया जाएगा तथा समस्त ऐसी सेवाएँ ऐसी रीति में तथा ऐसे समय सीमा के उपलब्ध समय सीमा के भीतर उपलब्ध कराई जाएगी जैसा कि नियम द्वारा कहा गया है या फिर अधिसूचित किया गया है। So this is it for our today's video session. ठीक है, नेक्स्ट सेशन में हम यहाँ पर पूरा का पूरा जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 है उसको हम कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो हम आज के डेट में इतना ही तक रखते हैं। हमने दो अध्याय से लेकर दस अध्याय तक आज के डेट में देखा है। सो यहाँ पर ये सभी के सभी हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि वीडियो आपको पहली बार में समझ में ना आए तो इसे दोबारा ज़रूर देखिए ताकि हमें चीज़ें आसानी से क्लियर हो सके। और वैसे भी इतना इम्पॉर्टेंट जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है उसी पर ही हम फोकस कर रहे हैं। हर चीज़ को हम इतना देखो, हमें एग्ज़ाम को फाइट करना है, ना कि हमें स्पेशलिस्ट बनना है। ठीक है, तो यहाँ पर तीस क्वेश्चन भी आ सकते हैं यहाँ से और चालीस क्वेश्चन भी यहाँ से आ सकते हैं। यहाँ से कहने का मतलब है ये तो खाद्य सुरक्षा अधिनियम का एक छोटा सा पार्ट है, उसके बाद फिर हम आएंगे उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लेकर आएंगे, आवश्यक वस्तु अधिनियम लेकर आएंगे। ठीक है, तो जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ेगा और वहाँ वहाँ पर हम क्वेश्चन आंसर के बारे में डिटेल में चर्चा जरूर करेंगे। तब तक के लिए वीडियो को देखते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you, धन्यवाद।